वेलकम बेक तो माई चैनल तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं यह तीन लहरिया कुड़तों का रिवियू आपके साथ शेयर करने वाली हूँ यह देखिए यह तीनों मैंने अलग-अलग ब्रेंड से पर्चेस किये हैं तीनों पर जो नेक पर डिजाइन है वो अलग लिए वोडन की बटंस की डिटेलिंग दी हूई है घोटा पत्ती के साथ यह देखिए बहुत अच्छे सा टैच कि हूए इस पर बटंस अप इसकी में देख सकते हैं इस में कलर उप्शन भी है यह इसकी स्लिव है जिस पर गोटा पत्ती ट्राइंगल वाली गोटा पत्ती क कि इसका कोड़ अप्राइज मेंने साइड में में मेंशन किया हुआ आप देख सकते हैं यह स्ट्रेट कट कुड़ता है गाइस देखे इस तरह से इसका कंप्लीट लुक आता है इसका प्रेंट देखे आप वाइट और येलो करलर के कंबिनेशन में यह देखे यह इसका बैक साइड है कि आप स्टिचिंग की फिनेशिंग देख सकते हैं बहुत अच्छी फिनेशिंग है इसकी स्टिचंग में इसका फैब्रिक भी बिल्कुल प्योड कोटन जो होता ना व इसमें यह भी मैंने स्मॉल साइज में मंगाया है राउंड नेक के साथ इसमें भी गोटा पत्ती की लेस के साथ डिटेलिंग है और गोटा पत्ती के फ्लावर भी इसमें एड कियो है जिसमें यह पोटली बटन की डिटेलिंग दी हुई है देख सकते हैं यह इसकी स्लीव है पतली वाली गोटा-पटी की लेस के साथ इसमें स्लीक पे डिटेलिंग दी हुई है देखिए वाइट और ब्लू कला के कॉमिनेशन में यह इसका कोड़ प्राइज आप साइड में स्क्रीन पे देख सकते हैं इस स्ट्रेट कट कुड़ता है गाई यह देखिए इसके फिट्स पढ़ने के में अच्छा लुग आता है यह आप इसका पर देख सकते हैं नजदीक से इस तरह का प्रेंट आसके उपर यह बेक साइड है इसकी यह देखिए साइड दियुआ है इसमें और इसका इसका फेब्रिक भी बहुत अच्छा है पियो कोटन में है बहुत ही सोफ्ट है और ऐसे गर्मी के सीजन में बहुत ही सूधिंग इफेक्ट देता है यह देखिए इसकी लेंद भी अच्छी है यह देखिए इसका जो लहरिया प्रिंट है वो काफी अच्छा है यह हमारा थार्ड कुटता है आप देख सकते हैं साइड में इसकी इमेज दी हुई है कलर ऑप्शन भी है इसमें यह देखिए इसका राउंड नेक के साथ इसके कुछ त्रेड सिल्वर त्रेड का जो वर्क से डिटेलिंग दी हुई है साइड में गोटा पट्टी ट्रेंगल वाली यह देखिए थैड वर्क है साइड में ट्रेंगल वाली गोटा पट्टी के डिटेलिंग दी हुई है और यह सिल्वर कलर के फैब्रिक बटन इसमें एड क्यों है देख सकते हैं कि ग्रीन और वाइट कलर के कॉंबि प्रचीज किया था इसका कोड़ उप्राइज मेंने साइड में मेंशन किया हुआ है यह देखिए साइड में जो स्लिट है न वहां पर दोनों साइड यह डोरी के साथ यह टेसल दियु है फैब्रिक टेसल से जो की काफी अच्छा लोग देती है इस कुट्टे को इसके दूसर सब्सक्राइब करते हैं इसके अच्छी आती है मैं इसे ट्राउजर पेंट पर भी वेयर करती हूं प्लाजो के साथ भी देखिए इसकी स्लाई की फिनिशिंग भी बहुत अच्छी है प्योर कोटन में इसका जो फैब्रिक है वो है यह सा बैक साइड से और यह ग्रीन वाला ब्लू वाला कुटता मैं काफी मंद से वेयर कर दी हूं गाईज वाकई में इनका जो नहीं कलर फेड हुआ है नहीं फैब्रिक इनका ऐसा निकला है कि धुलके खराब हो गया हो या हलका पड़ गया हो जैसे मैंने परचीज किये थे वैसे के वैसे ही है यह कई महीनों से मैं अच्छा इफेक्ट देता है गाईज मेरी वीडियो अगर आपको अच्छे लगती है मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी हो भी मीशो की वीडियो देखने के लिए मैं मीशो होल लाती रहती हूं थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग माई वीडियो